अस्सलाम वालेकुम welcome to Shama cooking channel. उम्मीद करती हूँ सब ठीक ठाक होंगे। आज हम बनाने जा रहे हैं फ़िश फ्राई। बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और बहुत ही ज़्यादा स्पाइसी है। आइए देख लेते हैं मैंने इसमें क्या क्या इंग्रेडिएंट्स लिया है। चलिए स्टार्ट करते हैं बिना वक्त ज़ाया किए हुए। यहाँ मैंने चावल लिया है, इसे मैंने दो तीन घंटे पहले भिगो के रख दिया था, ये अच्छे से फूल गई है। बस मैंने लिया है ग्राइंडर जार और चावल को डालें ग्राइंडर जार में, पाँच छः हरी मिर्च डालें और लहसुन डालें के जवे कुछ और थोड़ा सा पानी डालें और डालेंगे हम इसमें गोल मिर्च, तकरीबन one tablespoon, two tablespoon ज़ीरा। सारी चीज़ों को डालने के बाद अब इसे हम ग्राइंडर जार में पीस लेंगे अच्छे से एकदम बारीक। मैंने इसे अच्छे से पीस लिया है। यहाँ मैंने फ़िश लिया है, ये एक किलो है। इसे मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है और बस जो रेहन है उसको डालें फ़िश पे और डालेंगे one and half teaspoon turmeric powder, two tablespoon chilli powder और डालेंगे हम taste to according salt. Salt डालने के बाद अब हम सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे हाथों से। आप चाहे तो स्पून से भी कर सकते हैं। मैंने यहाँ हाथ का यूज़ किया है ताकि ये अच्छे से मसाला फ़िश में अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाए। अच्छी तरीके से इसे मिक्स कर लें। खूब अच्छे तरीके से अंदर मसाला एकदम अच्छे से मिक्स हो जाए। बस मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब मैं इसमें लेमन डालूँगी।
लेमन से इसका जो टेस्ट है, उस जो इसकी स्मेल है वो बिल्कुल नहीं आएगी और इसमें एक बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन टेस्ट हो जाता है, बढ़ जाता है। बस लेमन अप, अपने मुताबिक डालें, एक दो कम ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने यहाँ एक यूज़ किया है। लेमन डालने के बाद अब इसे आप एक घंटे या डायरेक्ट भी फ्राई कर सकते हैं। मैंने इसे एक घंटे के लिए रख दिया है कवर करके, फिर मैं फ्राई करूँगी। यहाँ मैंने कढ़ाई रखी है, कढ़ाई में डाला है ऑयल। ऑयल प्रीहीट हो चुका है, बस मैं फ़िश को डालूँगी बारी बारी करके और इसे फ्राई करूँगी। मैंने फ्लेम को एकदम फुल रखा है अभी और बीच में जब इसकी साइड्स में चेंज करूँगी तब मैं इसे स्लो कर दूँगी ताकि जो फ़िश है वो अंदर से अच्छा सा पक जाए और एकदम क्रिस्पी उतरे। बस मैं साइड्स को चेंज कर दूँगी। आप इससे इसकी साइड्स को चेंज कर दें। फ्लेम को अब आप स्लो कर दें। स्लो फ्लेम में थोड़ा इसे अच्छे से पकने दें ताकि जो इसकी अंदर का गोश्त है वो अच्छे से पक जाए, बिल्कुल भी स्मेल ना आए, खाते वक्त एकदम कच्चा बिल्कुल ना रहे। बस आइए मीडियम टू हाई करते रहें, अच्छे से इसे फ्राई करें कि ये कच्चा बिल्कुल नहीं रहे। यहाँ फ़िश फ्राई हो चुकी है, बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी, बहुत ही ज़्यादा यम्मी।
हो
आप ऐसे ही सारे फ़िश को फ्राई कर लें। यहाँ हमारा फ़िश फ्राई हो कर के रेडी है, बहुत ही ज़्यादा स्पाइसी और क्रिस्पी है, बहुत ज़्यादा टेस्टी। आप हमारी रेसिपी को
ज़रूर ट्राई करें और हमें कमेंट बॉक्स में बताएँ। अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगती हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें। अल्लाह हाफिज़, मिलती हूँ नेक्स्ट।